पार्शिवनी तैसील सीमा के भीतर कुवारा भीवसेन देवसाधन के पास जंगल में बुधुवार की शाम को पांच अग्यात आरोपियों ने बंटी उर्फ बापुजी वाडी भसमे को मौत के खाट उतार कर लाश जंगल की जाडियों में फेक फरार होने की घटना मित्र को जबरन ट्रैक्टर ट्रॉली में बिठा का इशराप पीनी के लिए पेच ले गए थे वापस कुवारा भीवसेन की और आती हुए बंटी वाडी भसमे और उसके साथी मित्र सचन से मार पीड़ की इसी बीच बंटी वाडी भसमे को जान से मार दिया जैसे जैसे अरोली तहसील मोदा करेने बाला था वहीं साथी मित्र सचिन सम्रीत उम्र 32 अरोली निवासी बुद्वार को दुपहर धाई बज़े के आसपास अरोली से मोटर साइकल पर सवार होकर कुवारा भीवसेन पार्शिवनी आये थे कुछ देर बाद पांच लोगों से मुलाकात इसी बीच पांच लोगों ने म्रतक रवी और उसके साथी सचिन को गाली गलोच का जबरन टेक्टर ट्रॉली में बिठा कर कुवारा भीवसेन से पेच नए गाफ खेरी में लाया सभी ने देशी शराब खरीद कर भीवसेन की और टेक्टर ट्रॉली में बैटकप वापस आ रहे थे तभी फिर से आरोपियों ने टेक्टर ट्रॉली में दोनों से मार पीट की उसी बीच इम्रतक रवी का गला डुपटे से रौधने की कोशिश की गई तो साथी मित्र सचिन के हाथ भी बांद दिये गए थे इसी बीच विवसेन के पास ट्रेक्टर ट्रॉली रोट से पशिम की और तीन सो मीटर दूरी पर रोट से जंगल की और ले गए तबी सचिन ने ट्रेक्टर ट्रॉली से छलांग लगाते हुए भाग गया परम्रतक रवी को फिर से मारपीट की उसी दोरान उसकी मौथ हो गई रवी की लाश को वहीं फेक कर अग्यात आरोपी घटना से परार होने की जानकारी प्राप्त हुई है साती मित्र सचिन को जान का खत्रा देखते ही सचिन चलते ट्रेक्टर ट्रॉली से छलांग लगाते हुए वहां से भागने में कामियाब रहा जो अरोली में जैस्ते से पहुचा हुई गटना की जानकारी परिजनों को दी गई अरोली पुलिस विभाग को गटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस विभाग ने हुई गटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस विभाग को दी को मिलते ही पार्शिवनी पुलिस हरकत में आते हुए तुरंत घटना इस्तल पर रवाना हुई जंगल जाडियों में रात के अंधेरे में छानबीन करने पर एक युवकी लाश खून से लत्पत पड़ी मिली घटना इस्तल पर पंचनामा कर मृतक का शब पार्शिवनी ग्रा पुलिस उपन रिख्षक संदीपान उबाले पुलिस उपन रिख्षक ज्यानोबा पलनाटे पुलिस मुदत्स जमाल पुलिस रोशनकाले चालक रवी बव पुलिस प्रेम जाडे पुलिस संदीप कड्डू पुलिस सिपाई हरीश और अन्य पुलिस करमचारी गटनासल पर मौझूद थे आगे की जादपार शिवनी पुलिस कर रही है